मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच नेताओं की जो बयानबाजी है उससे सियासी पारा लगातार गरमा रहा है। पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह के पीएफआई को लेकर दिए गए बयान पर बीजेपी ने पलटवार किया है। बीजेपी ने कहा कि जिस पीएफआई ने देश में आतंकी गतिविधियां फैलाई उससे कांग्रेस की हाथ मिलाई पर जनता अब उससे धुलाई करेगी।
बात यह है, यदि पीएफआई के ऊपर कोई इस प्रकार का आरोप है तो आप दस छापेमारी, हमें आपत्ति नहीं है, लेकिन देखने में आ रहा है कि जितने भी इन्होंने छापामारी की है, संतानवे प्रतिशत पे वो झूठे पाए गए।
कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह का ये बयान कांग्रेस की मानसिकता को साफ साफ दर्शाता है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव प्रचार के दौरान दिग्विजय सिंह ने प्रतिबंधित संगठन पीएफआई पर की जा रही कार्रवाई को गलत ठहराया है। इस पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा से सवाल किया कि देश की जनता ये जानना चाहती है कि कांग्रेस देश के विरोध में काम करने वालों के साथ है या उनके खिलाफ।
मैं प्रियंका जी से सवाल पूछना चाहता हूं। आपकी पार्टी के नेता पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह पीएफआई पर कार्रवाई का विरोध कर रहे हैं। पीएफआई टेरर फंडिंग करती है, आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त है, बैन लगा हुआ है, देश की दुश्मन है, और उस पर कार्रवाई अगर होती है तो दिग्विजय सिंह विरोध करते हैं। क्या यही कांग्रेस का स्टैंड?
मध्य प्रदेश के मंडला पहुँची कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने एक जनसभा को संबोधित तो किया, लेकिन शिवराज सिंह के सवाल पर चुप्पी बनाए रखी। हालाँकि भाजपा पर लोगों के अधिकार छीनने का आरोप लगाया। गौरतलब है कि इससे पहले इजराइल पर हमास द्वारा आतंकी हमले पर भी कांग्रेस वर्किंग कमेटी के संकल्प पर विवाद हो चुका है। दिल्ली हाईकोर्ट ट्रिब्यूनल ने केंद्र सरकार द्वारा पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया पर भारत में लगाए बैन के फैसले को बरकरार रखा था। गृह मंत्रालय ने 28 सितंबर को गैर कानूनी गतिविधियाँ रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ के तहत पीएफआई और उसके आठ सहयोगियों को पाँच साल के लिए बैन कर दिया था। पीएफआई पर आरोप है कि इस्लामिक स्टेट जैसे वैश्विक आतंकवादी संगठनों से उसका संबंध रहा है।